जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील रोशन स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education arena में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Physical Education की बहुत ही इंपॉर्टेंट mcq सीरीज़, जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों स्पोर्ट्स के क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है, जिसमें हमारा टॉपिक होगा आज का वॉलीबॉल। ठीक है, वॉलीबॉल गेम के ऊपर हम मैंने बेस्ट 25 सेलेक्टिव क्वेश्चंस निकाले हैं, ठीक है, जिनकी एग्जाम में आने की प्रबल संभावनाएं रहती हैं, जो कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एग्जाम से पूछे जा चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज चेक करते हैं आपका स्कोर क्या होता है, कितने क्वेश्चंस आपके सही होते हैं इनमें से। ठीक है, जो भी दोस्त नए हैं इस चैनल पे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। ठीक है, चलिए देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की हम अपनी mcq क्वेश्चन सीरीज़, जो कि स्पोर्ट्स की होगी। ठीक है, वॉलीबॉल के ऊपर पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने, क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन, शिवांथी गोल्ड कप का संबंध किस खेल से है या शिवांथी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है। ऑब्वियसली अगर ये वॉलीबॉल से संबंधित क्वेश्चन सीरीज़ चल रही तो इसका आंसर वॉलीबॉल ही होगा दोस्तों, लेकिन जब पेपर में देंगे तो वहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है। ठीक है, तो शिवांथी गोल्ड कप जो है वो किस खेल से संबंधित है दोस्तों, इसका सही ऑप्शन होगा option A is the correct answer, volleyball खेल से संबंधित। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये आपके लिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है आपका दोस्तों आपके सामने, और दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, वॉलीबॉल के इंडोर खेल परिसर की छत की ऊंचाई FIVB के नियम के अनुसार किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में होती है। ठीक है, जो भी इंडोर स्टेडियम होता है, इंडोर कोर्ट होता है, तो उसकी हाइट कितनी होती है FIVB के अनुसार। ठीक है, ग्यारह दशमलव ग्यारह दशमलव पाँच जीरो मीटर, बारह मीटर, बारह दशमलव पाँच जीरो मीटर या फिर ग्यारह मीटर। फटाफट बताएंगे क्या उस क्या होगा इसका सही जवाब दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड का क्या होगा सही जवाब। बिल्कुल सही, इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों option C is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बारह दशमलव पाँच जीरो मीटर दोस्तों। ठीक है, ओके, चलिए एक मिनट इसका कलर चेंज कर दें, यस। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने दोस्तों हमारा, सॉरी, क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों आपके सामने। तीसरा क्वेश्चन क्या है, वॉलीबॉल कोर्ट के रेखांकन में लाइन की चौड़ाई कितनी होती है, यानी जो उसकी मार्किंग लाइन होती है वॉलीबॉल कोर्ट की, जो हम मार्क करते हैं, पूरी चूना डालते हैं जिसमें, वो कितनी सेंटीमीटर चौड़ी होती है दोस्तों। दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर या फिर दस सेंटीमीटर। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही, क्या होगा तीसरे का सही आंसर, बिल्कुल option B is the correct answer, option पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, कितने सेंटीमीटर लगभग देखो दोस्तों, जितने भी फील्ड इवेंट है ना, फील्ड इवेंट में अगर हम फुटबॉल को छोड़ दें, ठीक है, फुटबॉल को छोड़ करके बाकी हॉकी, वॉलीबॉल जितने भी ये गेम्स होते हैं, इनके जितनी भी रेखाएं होती हैं ना, ये कितनी होती हैं, पाँच सेंटीमीटर होती हैं, ठीक है, बैडमिंटन को भी छोड़ के। और फुटबॉल की जो होती है वो कितनी होती है, सात सेंटीमीटर आई थिंक सो होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने दोस्तों। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, वॉलीबॉल कोर्ट का माप क्या है, यानी कि उसकी लेंथ और ब्रेड्थ कितनी है दोस्तों, लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है वॉलीबॉल कोर्ट की। अट्ठारह अट्ठारह गुणे आठ मीटर, सत्रह गुणे नौ मीटर, अट्ठारह दशमलव पाँच गुणे नौ दशमलव पाँच मीटर या अट्ठारह गुणे नौ मीटर। फटाफट बताएंगे दोस्तों क्या होती है वॉलीबॉल कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई। क्वेश्चन नंबर चौथे का सही आंसर क्या होगा, बिल्कुल option D is the correct answer, अट्ठारह गुणे नौ मीटर। अट्ठारह आपकी लेंथ होती है, ठीक है, और नौ मीटर आपकी ब्रेड्थ होती है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, वॉलीबॉल में टॉप स्पिन के कारण होता है। जो टॉप स्पिन होता है वॉलीबॉल में वो किसके कारण होता है दोस्तों? छोटा उछाल के कारण, ठीक है, ऊंचा उछाल, निम्न कोण उछाल या न्यूनतम घूर्णन के द्वारा। फटाफट बताएंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही आंसर। बिल्कुल option C is the correct answer, निम्न कोण के कारण। जो निम्न कोण उछाल होता है यानी मिनिमम एंगल जो जंप होती है ना दोस्तों, उसकी वजह से क्या होती है वॉलीबॉल में टॉप स्पिन होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, छठवां क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है छठवां क्वेश्चन, निम्न में से एंटीना किसका भाग है। ये भी कई बार क्वेश्चन से पूछा जा चुका है, ठीक है। वॉलीबॉल का है तो जाहिर सी बात है, फुटबॉल बास्केटबॉल में एंटीना होता नहीं, फुटबॉल में होता नहीं, टेनिस में होता नहीं, किस में होता है हमारे वॉलीबॉल में। वहीं बात करें एंटीना की, एंटीने की जो पूरी लेंथ होती है वो कितनी होती है दोस्तों, वन पॉइंट एट ज़ीरो मीटर, ठीक है, वन पॉइंट एट ज़ीरो मीटर, जिसमें से एक मीटर जो होता है वो आपके नेट में होता है पूरा प्रॉपर, और जो अस्सी सेंटीमीटर होता है वो बाहर होता है, ठीक है, जाल के ऊपर निकला हुआ होता है, ठीक है। ध्यान रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पुटअप हो सकता है कि एंटीने की लंबाई कितनी होती है, है ना, ये क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। एंटीने के कलर के बारे में भी क्वेश्चन आपसे पुटअप हो जाते हैं, ठीक है। तो एंटीने का कलर क्या होता है आपका, रेड और वाइट होता है, ठीक है, रेड और वाइट। और उसका क्या बोलते हैं, जो एंटीने की गोलाई होती है वो भी पूछ ली जाती है, ठीक है, वो कितनी होती है, टेन एम एम होती है, कितनी होती है, टेन एम एम होती है, ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों इस चीज़ को। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। सातवां क्वेश्चन है जो हमारा, सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, वॉलीबॉल में गेंद का वजन कितना होता है, ठीक है, जो वॉलीबॉल की बॉल होती है उसका भार कितना होता है, दो सौ से ढाई सौ ग्राम, दो सौ पच्चीस से ढाई सौ ग्राम, दो सौ पचास से दो सौ साठ ग्राम या फिर दो सौ सत्तर से दो सौ अस्सी ग्राम, ठीक है। फटाफट बताएंगे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल option D is the correct answer, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों कि किसी पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार होता है कि आयोग पेपर पूछता है तो वहाँ पर उसके आसपास का वज़न डाल देता है, ठीक है, इन वेट वाली चीज़ों में होता है, वैसे होता नहीं ज़्यादातर, बट कई बार कुछ पेपर्स में हुआ है। तो यहाँ पर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप देखोगे तो ये तो 270 से 280 ग्राम ही सही होगा, लेकिन होता कितना है दोस्तों, 260 से लेके 280 ग्राम होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। लेकिन इस टाइप से अगर ऑप्शंस में आ जाएं, भले आयोग उसको बाद में गलत कर दे, ठीक है, उस क्वेश्चन को हटा दे, लेकिन क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना है आपको कि आप उसको छोड़ के चले आओ तो उसको आपको मार्क मार्क्स नहीं मिलेंगे दोस्तों, ठीक है, वेटेज नहीं मिल पाएगा उस चीज़ का, तो ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन ऑप्शंस के हिसाब से ये वाला सही हो जाएगा, बट होता कितना, 260 से 280 ग्राम होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने दोस्तों, आठवां क्वेश्चन। और आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, वॉलीबॉल का सर्विस क्षेत्र लंबा होता है, कितनी लेंथ होती है सर्विस एरिया की दोस्तों? जो सर्विस एरिया होती है हमारी उसकी लेंथ कितनी होती है, सात मीटर होती है, आठ मीटर, नौ मीटर या फिर दस मीटर? फटाफट से बताएंगे क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। बिल्कुल सही जवाब option C is the correct answer. जो सर्विस एरिया होता है हमारा वो नौ मीटर का होता है, ठीक है। कितने मीटर का होता है दोस्तों, नौ मीटर का सर्विस एरिया होता है हमारा, ठीक है। कितने मीटर का, नौ मीटर का। ये हमारा वॉलीबॉल का कोर्ट होता है अगर, तो ये मान लेते हैं यहाँ से अगर सर्विस करनी तो ये एरिया जो यहाँ से यहाँ तक जाएगा ना, ये नौ मीटर होता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक ये पूरा कितना होता है, नौ मीटर होता है ये हमारा सर्विस एरिया, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके सामने, नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है नौवां क्वेश्चन आपसे, लिब्रो किस खेल में पाया जाता है? ऑब्वियसली वॉलीबॉल में पाया जाएगा, हैंडबॉल में तो पाया नहीं जाएगा, ठीक है। Option D is the correct answer, है ना। अब लिब्रो होता क्या हो, होता क्या दोस्तों, एक एक्सेप्शनल खिलाड़ी है, एक एक्स्ट्रा प्लेयर होता है लिब्रो, ठीक है। क्या लिब्रो अटैक कर सकता है? बिल्कुल नहीं। लिब्रो आपका क्या क्या चीज़ें नहीं कर सकता है दोस्तों, ठीक है। एक तो लिब्रो अटैक नहीं कर सकता, सर्विस नहीं कर सकता, है ना। और आप देखोगे कि उनकी जो भी एक टीम होती सबकी जो ड्रेस होती वो सेम होती, बट जो लिब्रो की जर्सी होती है ना वो कैसी होती है, वो डिफरेंस होती है, वो सबसे अलग कलर में होगी, है ना। और ये डिफेंस कर सकता है केवल, क्या कर सकता है, डिफेंस कर सकता है। लिब्रो क्या कर सकता है दोस्तों, डिफेंस कर सकता है, ठीक है। अटैक नहीं कर सकता, सर्विस नहीं कर सकता, लेकिन डिफेंस कर सकता है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, वॉलीबॉल मैच में एक से चार सेट तक प्रति टीम कितना टाइम आउट कितने समय तक के लिए ले सकती है, ठीक है। मतलब एक से चार तक जो सेट होते हैं उसमें हर टीम कितना टाइम आउट ले सकती है और कितने समय के लिए ले सकती है। एक टाइम आउट ले सकती है प्रति सेट तीस सेकंड का, दो टाइम आउट ले सकती है प्रति सेट तीस सेकंड का, दो टाइम आउट प्रति सेट ले सकती है साठ सेकंड का, या फिर एक टाइम आउट प्रति सेट ले सकती है साठ सेकंड का। फटाफट बताएंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों दसवें का। बिल्कुल इसका जो सही आंसर होगा option B is the correct answer, ठीक है। दो टाइम आउट ले सकती है कितने सेकंड का, तीस सेकंड का, ठीक है। एक सेट में दो टाइम आउट ले सकती है तीस तीस सेकंड के। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपके सामने, ग्यारहवां क्वेश्चन है। क्या कह रहा है ग्यारहवां क्वेश्चन? <clears throat> आधुनिक वॉलीबॉल का आविष्कार किसने किया था? ठीक है, G Morgan, James A Naismith, M M Joseph या इनमें से कोई नहीं। फटाफट बताएंगे आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा इसमें। बिल्कुल जी मॉर्गन, यानी कि डब्ल्यू जी मॉर्गन। ठीक है, विलियम जी मॉर्गन इनको फुल फॉर्म में बोला जाता है। इनका पूरा नाम विलियम जी मॉर्गन है, जिन्होंने वॉलीबॉल की खोज की थी दोस्तों। और यहीं पे सेकंड ऑप्शन आप देखेंगे डॉक्टर जेम्स ने स्मिथ की, तो इन्होंने किसकी की थी? बास्केटबॉल की की थी। ठीक है, बास्केटबॉल की खोज की थी, ठीक है, अमेरिका में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके सामने है दोस्तों, और बारहवां क्वेश्चन कह रहा है इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन कब हुआ था दोस्तों? इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन कब हुआ? 1947, 1948, 1950 या 1952? फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। बिल्कुल option A is the correct answer, उन्नीस सौ सैंतालीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था दोस्तों इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है दोस्तों, तेरहवां क्वेश्चन। और तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है वॉलीबॉल में मांगा गया टाइम आउट कितने समय के लिए होता है? अभी पीछे ये क्वेश्चन में हमने क्लियर किया इस चीज़ को, तो तेरहवें क्वेश्चन का क्या होगा सही जवाब दोस्तों, फटाफट बताएंगे। बिल्कुल option B is the correct answer, तीस सेकंड का। ठीक है, जो टाइम आउट होता है कितने टाइम का होता है? तीस सेकंड का होता है। ओके, चलिए, और कितने टाइम आउट ले सकते हैं? कितने टाइम आउट ले सकते हैं एक सेट में? दो टाइम आउट ले सकते हैं। कितने सेकंड का? तीस सेकंड का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदहवां क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है वॉलीबॉल खेल में टेक्निकल टाइम आउट का समय कितना होता है दोस्तों? टेक्निकल जो टाइम आउट होता है उसका टाइम कितना होता है वॉलीबॉल में खेल में? तीस सेकंड, साठ सेकंड, दो मिनट या फिर तीन मिनट। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल option B is the correct answer, साठ सेकंड का। ठीक है, जो नॉर्मल टाइम आउट होता है, जो टीम लेती हैं वो तीस सेकंड का होता है, और जो टेक्निकल टाइम आउट होता है, रेफरी वगैरह होते हैं, उनको कोई दिक्कत आ रही है या किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना है, तो उसके लिए वो साठ सेकंड का टेक्निकल टाइम आउट लेते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दोस्तों। पंद्रहवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है वॉलीबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह, छः, दस, नौ। अब देखो टीम में तो टोटल खिलाड़ी होते हैं पूरे, है ना, लेकिन यहाँ ऑप्शन में क्या बारह दे रहा है कहीं पे? नहीं ना। वॉलीबॉल खेल में तो हमने पढ़ा कि टोटल प्लेयर कितने होते हैं एक टीम में, तो वो होते हैं बारह, लेकिन यहाँ ऑप्शन में नहीं दे रहा है। अब यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि खेलने वाले खिलाड़ी कितने होते हैं, जो खेलते हैं कितने, वो तो छः, अगर वो ऑप्शन में है तो आप यहाँ पर ऑप्शन सिक्स बी यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना है इस चीज़ को। इस टाइप से भी कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन डाले जाते हैं जानबूझकर जो प्रॉब्लम क्रिएट करें, और ये बहुत आसान क्वेश्चन ही गलत होकर के आते हैं हमारे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 और सोलहवां क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, अटैक लाइन किससे संबंधित है? ऑब्वियसली वॉलीबॉल से संबंधित है। एक सेकेंड, हाँ वॉलीबॉल से संबंधित है, ठीक है। खो खो और टग ऑफ वॉर, बास्केटबॉल इनमें होती नहीं, वॉलीबॉल से संबंधित हमारी अटैक लाइन है, ठीक है। बास्केटबॉल से भी एक टर्मिनोलॉजी आती है, जंप बॉल पूछ लिया जाता है, जंप बॉल, ठीक है। जंप बॉल किससे संबंधित है? तो ये हमारे बास्केटबॉल से संबंधित है। जंप बॉल से ही हमारा गेम स्टार्ट होता है, है ना। और इनिंग्स का संबंध किससे है? तो इनिंग्स का संबंध आपका क्रिकेट से भी होता है और खो खो से भी होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। ऐसे ऐसे आपसे पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 आपका सत्रहवां क्वेश्चन है। सत्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे दोस्तों, वॉलीबॉल कोर्ट को विभाजित करने वाली रेखा कहलाती है। जो वॉलीबॉल कोर्ट है, जैसे हमारा कोर्ट है, तो उसको डिवाइड जो बीच से कर रही है ये लाइन, ये क्या कहलाती है दोस्तों? Central line, mid line, march line या फिर डिवाइडिंग लाइन। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर क्या होगा। बिल्कुल option A is the correct answer, central line. ये क्या कहलाती है दोस्तों? सेंट्रल लाइन कहलाती है, ठीक है। क्या कहलाती है? सेंट्रल लाइन कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 के बाद 18 आता है आपका। अठारहवां क्वेश्चन क्या है, बीच वॉलीबॉल की के एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? जो बीच वॉलीबॉल होता है उसमें एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? एक होती है, तीन होती है, दो होती है, पाँच होती है। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। बिल्कुल option C is the correct answer. कितने प्लेयर होते हैं बीच वॉलीबॉल की एक टीम में? दो प्लेयर्स होते हैं दोस्तों। कितने प्लेयर होते हैं? दो प्लेयर होते हैं, ठीक है। कितने? दो प्लेयर होते हैं, ओके। बीच वॉलीबॉल मीन्स समुद्र के किनारे जो खेला जाता है, उसमें एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? दो प्लेयर होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ चलते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है आपका, ठीक है, उन्नीसवां क्वेश्चन है आपका दोस्तों, वॉलीबॉल में स्थानापन्न खिलाड़ी, स्थानापन्न मीन्स हो गया क्या चीज़ आपका, आ, क्या बोलते हैं उसको, एक्स्ट्रा प्लेयर्स जो होते हैं, है ना, एक्स्ट्रा प्लेयर्स जो होते हैं। स्थानापन्न मीन्स एक्स्ट्रा प्लेयर जो किसी एक खिलाड़ी के चेंज करने पे लाए जाते हैं, ठीक है। तो उसमें कितने होते हैं एक्स्ट्रा प्लेयर जो होते हैं? तीन होते हैं, चार होते हैं, पाँच होते हैं या छः होते हैं? फटाफट बताएंगे भाई। टोटल तो होते हैं हमारे बारह, जिसमें से खेलते हैं हमारे छः हैं, बचे कितने हमारे छः, है ना। तो कितने हो जाए, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर 19 का? बिल्कुल option D is the correct answer. छः खिलाड़ी या जो होते हैं वो आपके रिप्लेस हो सकते हैं, स्थानापन्न हो सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन नंबर 20 है आपके सामने। बीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, वॉलीबॉल में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई कितनी होती है? वुमेन्स के लिए नेट की हाइट कितनी होगी दोस्तों? 2.23 मीटर, 2.24 मीटर, 2.43 मीटर या फिर 2.44 मीटर। जल्दी से बताएंगे, बहुत बार ये क्वेश्चन पुटअप होता है और इस बार भी आएगा ये पेपर में, ठीक है। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल option B is the correct answer, 2.24 metre. कितनी होती है? 2.24 मीटर होती है दोस्तों, ठीक है।
Two point two four metre. Okay, और पुरुषों के लिए कितनी होती है वो आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं। वही इक्कीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, पुरुषों के लिए वॉलीबॉल में नेट की ज़मीन से ऊंचाई पूछ ही लिया है इसने, ठीक है। 3.93 मीटर, 3.83 मीटर, 2.49 मीटर या 2.43 मीटर। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 21 का क्या होता है आंसर, क्या होगा इक्कीसवें का आंसर? बिल्कुल option D is the correct answer, 2.43 metre होती है। देखो 2.43 जो होगी वो आपकी किसके लिए होगी, मेंस के लिए होगी, ठीक है। और 2.24 जो होगी वो किसके लिए होगी, वोमेंस के लिए होगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर है 22 आपके सामने। 22वां क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, वॉलीबॉल में दोनों पोलों के बीच की दूरी कितनी होती है, है ना। आपका ये वॉलीबॉल कोर्ट है, यहाँ पर पोल लगे होते हैं, ठीक है, एक खंबा ये लगा, एक खंबा ये लगा, तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी दोस्तों, ये पूछ रहा है। 9 मीटर, 10 मीटर, 11 मीटर या 12 मीटर। फटाफट बताएंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, 22वें का सही आंसर क्या होगा? Option C is the correct answer, 11 metre दोस्तों, ठीक है। ध्यान रखना है कितना होता है, 11 मीटर होता है। इस जगह से ये चौड़ाई कितनी होती है भाई, ये चौड़ाई हमारी जो होती है वो 9 मीटर होती है, 1 मीटर इधर, 1 मीटर इधर, ठीक है, 11 मीटर हो जाता है। इस डिस्टेंस पे हमारा पोल लगता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, 23 तेईसवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों, नए नियमों के अनुसार वॉलीबॉल के एक गेम के पहले 4 सेटों में अधिकतम पॉइंट होते हैं। नए नियम के अनुसार वॉलीबॉल में एक गेम के पहले 4 सेटों में, जो पहले 4 सेट हो जाते हैं उसमें मैक्सिमम पॉइंट कितने रखे जाते हैं दोस्तों? जो सेट पॉइंट होता है वो कितने का होता है दोस्तों, 15 का, 14 का, 25 का या फिर 24 का? फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 23 का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल option C is the correct answer, 25 point का मैच होता है दोस्तों पहले 4 सेट में, ठीक है। टोटल 5 सेट का मैच होता है, पहले 4 सेट में क्या हो गए, 25 का रखा जाता है, और आखिरी वाला कितने का होता है, 15। आई थिंक कमेंट करके बताना आप कितने का होता है, या 21 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, चौबीसवां क्वेश्चन है हमारे सामने दोस्तों, किस खेल में over hand service, round hand service, arm floating service जैसे शब्द प्रयोग किए जाते हैं? Throw ball, volleyball, table tennis, handball. बिल्कुल वॉलीबॉल में। ये आपके टाइप्स ऑफ सर्विस हैं दोस्तों। वॉलीबॉल की जो सर्विस है वो कौन कौन सी है? आपकी ओवरहेड सर्विस है, ठीक है, फिर आपकी कौन सी है, सॉरी ओवर हैंड सर्विस है, राउंड हैंड सर्विस है, ओके, आर्म फ्लोटिंग सर्विस है, ठीक है। ये तीन प्रकार की मेन सर्विसेज होती हैं आपकी वॉलीबॉल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 है हमारा, 25वां क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, क्या कह रहा है 25वां क्वेश्चन, वॉलीबॉल में सिर से ऊपर बॉल को पास देना क्या कहलाता है? जब सर के ऊपर से हमको बॉल पास कर देनी हो तो सिर का प्रयोग करेंगे कि एक हाथ की उंगलियों का प्रयोग करेंगे, दोनों हाथ की उंगलियां प्रयोग में लाएंगे, या फिर दोनों हाथ के पंजों का प्रयोग में लाएंगे। फटाफट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल option C is the correct answer, दोनों हाथ की फिंगर्स का प्रयोग करते हैं, फिंगरिंग बोलते हैं ना उसको।
फिंगरिंग से पास देते हैं, जब हम सर के ऊपर से जब पास देना होता है तो फिंगर्स का इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। तो ये थे दोस्तों वॉलीबॉल के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। और यही क्वेश्चन बार बार घूम फिर के आते हैं, और बिल्कुल चाहे वो केंद्रीय विद्यालय का पेपर हो, यूपी tgt हो, नवोदय हो, आपका ये आने वाली वैकेंसी EMRS का एग्ज़ाम है जो आने वाला है, इनमें से हंड्रेड परसेंट एक से दो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे दोस्तों, ठीक है। तो इनकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से करिए और इसको एक बार दो बार अगर आप रीड करेंगे तो बहुत ही आसानी से ये याद हो जाएंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। कल से जो क्लासेस चलेंगी दोस्तों वो बहुत ही बेहतरीन होने वाली हैं, ठीक है, बहुत ही यूनिक क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो कल से बिल्कुल भी क्लास को मिस नहीं करना है जो भी हमारे भाई बहन हैं, ठीक है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को अपने इस चैनल के साथ कनेक्ट करें ताकि एक अच्छी इन्फॉर्मेशन सभी के पास पहुंच सके दोस्तों, ठीक है। और कल से मैं एक इसमें कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि कल से आपका एक mcq आपका इसके भी चलेगा, क्या बोलते हैं, स्पोर्ट्स वाला भी चलेगा, पर्टिकुलर गेम से, या मिक्स भी डाल सकता हूँ गेम्स का, ठीक है। और साथ ही साथ एक आपका थ्योरेटिकल भी चलेगा, उसमें जो जो हम लोग का प्रैक्टिस सेट चल रहा है वो भी चलता रहेगा, चाहे वो आपका topic wise हो, चाहे वो आपका मिक्स क्वेश्चन टाइप का हो, ये भी चलेगा। दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मैं कल से दूंगा ही दूंगा, क्योंकि आपके एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं दोस्तों, ठीक है, ताकि प्रिपरेशन आपकी प्रैक्टिस जो हो बहुत ही बेहतरीन तरीके से हो सके। ओके, तो ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।